क्या ओपनिंग डे की कमाई से प्रभास तोड़ेंगे रिकॉर्ड? किस तरह से बेचे गए फिल्म के राइट्स? किस आइकॉनिक किरदार को पीछे छोड़ सकते हैं सैफ अली खान? हेलो फ्रेंड्स, मैं श्रुति और आप देख रहे हैं आपका अपना favourite channel Bollygrad studios. Adipurush film 2023 में रिलीज होने वाली बिग बजट फिल्म में से एक है। इस फिल्म का बजट लगभग 700 करोड़ रुपीस है। इतना भारी भरकम बजट है तो उसकी वसूली भी होनी चाहिए ना, यानी कि बॉक्स ऑफिस कलेक्शन। फिल्म तो जून में रिलीज होगी, पर फिल्म के कलेक्शन को लेकर फिल्म क्रिटिक्स या ऑडियंस अंदाजे तो लगाती रहती है। वैसे ये फिल्म पहले दिन 100 करोड़ रुपीस की कमाई कर सकती है, ऐसा कहा जा रहा है, क्योंकि फिल्म इंडिया में ही 7000 स्क्रीन्स पर रिलीज करने का सोचा जा रहा है। वैसे अगर प्रभास की फिल्मों को देखा जाए जो adipurush के मेन लीड हैं, तो बाहुबली और साहो के ओपनिंग डे कलेक्शन पर गौर कर सकते हैं। बाहुबली 2 ने पहले ही दिन 121 करोड़ रुपीस कमाए थे, साहो ने 89 करोड़ रुपीस, तो वहीं बाहुबली ने वर्ल्ड वाइड पहले दिन 75 करोड़ रुपीस कमाए थे। अब ये देखना है कि adipurush फिल्म इन्हें बीट कर पाती है या फिर नहीं। adipurush के VFX की वजह से डायरेक्टर ओम राउत को फिल्म पर फिर से काम करना पड़ा, मतलब थोड़े बहुत बदलाव करने पड़े और उसके लिए भी करोड़ों रुपए बहाने पड़े, जिसकी वजह से फिल्म का बजट भी बढ़ गया। पर अब उनके लिए फिल्म का दमदार कलेक्शन काफी मायने रखता है, वरना इतने बड़े बजट का कोई फायदा नहीं होगा। पर ऐसी फिल्में रिलीज से पहले ही काफी दमदार बिजनेस करती हैं, जैसे कि फिल्म के राइट्स। adipurush के लिए सैटेलाइट राइट्स खरीदे गए हैं 400 करोड़ रुपीस में, तो वहीं डिजिटल राइट्स खरीदे गए हैं 500 करोड़ रुपीस में, यानी कि ये काफी बड़ी डील है जो रिलीज से पहले ही फायदेमंद रही है। adipurush फिल्म में प्रभास बने हैं Raghav यानी कि राम, कृति सेनन बनी है जानकी और सैफ अली खान बने हैं रावण। वैसे कृति और प्रभास को काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, पर उस कंपैरिजन में सैफ को थोड़ा फटकार आ गया। पर इसमें सैफ की कोई गलती तो नहीं है, अब मेकर्स जो कहेंगे वही वो करेंगे ना। पर जब से सैफ को रावण के रूप में देखा गया है तब से ऑडियंस को याद आ रहे हैं अरविंद त्रिवेदी, जिन्होंने रामानंद सागर की रामायण में रावण का किरदार निभाया था और आज तक उनका वो किरदार कोई भी नहीं भूला। इतने अरसे तक किसी किरदार को याद रखना कोई छोटी बात तो नहीं है। तो अब यही देखना है कि क्या सैफ ने सच में किरदार को समझ लिया है और वो इस किरदार को पीछे छोड़ पाते हैं या फिर नहीं। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, हमें फटाफट से अपनी राय बताइए कमेंट सेक्शन में। और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।